हेलो दोस्तों अगर आप एक यूटूबर हो तो ये वीडियो में आपके लिए ही बना रहा हूँ क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा आज यूटूब की ये यसीडियो एपलिकेशन हैं उसके अंदर एक टेक्निकली प्रोब्लम आय हुई है जिसमें आगर हम यहां पर अपने टेग्स को डालते हैं और उसको सेव करते हैं तो वो सेव नहीं हो रहे हैं और अगर हम अपना यहाँ पर thumbnail लगा करके उसको save कर रहे हैं तो thumbnail भी हमारा यहाँ पर save नहीं हो रहा है और भी यहाँ पर अगर हम अपना description लिखते हैं और उसको save करना चारहे हैं तो save का जो option है वो काम नहीं कर रहा है YT studio application जो है वो पूरी तरह से काम नहीं कर रही है बाकि काम तो यह कर रही है लेकिन पूरी तरह से काम नहीं कर रही है तो जैसे कि हम यहाँ पर अपना thumbnail वगाएरा जैसे कि मैं आप चैंज करके दिखाता हूँ मेरी यह वीडियो है और मैंने इसके जो है इसको इसके thumbnail को change करना है तो मैंने pencil के बटन पर click किया और यहाँ पर edit thumbnail पर click किया और change पर चला गया और यहाँ से मैं कोई भी thumbnail यहाँ सी यह वाला लगाना चाहता हूँ तो जिस पर मैं select करूँआ अब देखिए उपर save का button आता है कोने में इस पर जैसे मैं click करूँआ तो यह click ही नहीं हो रहा है क्योंकि यह पूरी तरह से यहाँ पर black नहीं हो रहा है अगर यह पूरा black हो जाता है तभी यह work करता है अभी यह blur हुआ है तो यह blur हो रहा है यह technically problem आ रहा है टिक टॉक इसके sorry YouTube के अंदर तो YouTube के अंदर यह technically problem है तो इसमें कोई issue वाली बात नहीं है यह सभी की साथ में हो रहा है मेरी बहुत सारे YouTuber से बात होई है जिनके message मुझे मेरे Instagram पर आ रहे हैं मुझसे पूछ रहे हैं मुझसे कह रहे हैं भाई हमें यह problem आ रहे है तो समझ लीजे यह technically problem है यह खुद fix हो जाएगी automatically कुछ बंदों ने यहाँ पर अपने YT Studio application को install भी कर लिया phone को restart भी कर लिया इस problem की वज़ा से लेकिन उनकी यह problem अभी तक fix नहीं हुई है मेरी भी problem है यह मुझे भी आ रही है यह problem और इसको मैंने यहाँ पर text किया इस तरह से अब मैं इसको save करना चाता हूँ तो मैं देखो save के बटन पर click कर रहा हूँ मेरा save नहीं हो रहा है तो यह जो problem आ रही है यह technically problem है तो इसमें आपको कोई परिशान होने वाली बात नहीं है यह automatically सहीब हो जाएगी अब बात आती है कि जब तक यह सही नहीं होगी हम अपने इसको कैसे मतलब अपना thumbnail कैसे change करें अपने tags कैसे लगाएं तो देखे मैं आपको बता देता हूँ कि आपको कैसे करना है आपको जो है अपने chrome browser में अपने youtube को open करना है youtube को open करने के बाद में आप वहीं से उसको सारा का सारा manage कर सकते हो thumbnail change कर सकते हो description लिख सकते हो tags लगा सकते हो सारी चीज आप अपने chrome browser के अंदर जा करके वहीं से आप यह सब चीज manage कर सकते हो मैंने अपनी सुबा से वीडियो डाली जो है तो मैंने वहीं से डाली है वहीं से सब कुछ किया है क्योंकि यह जो white studio application है यह work नहीं कर रही है तो इसमें आपको problem कुछ नहीं है कोई भी issue नहीं है हो जाएगी fix हो जाता है कभी-कभी youtube के उसमें जो मसला चलता रहता है कभी-कभी net का fault है कुछ भी हो जाता है ऐसा तो उम्मिद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगए गर आपको पसंद आई हो तो इसको like करें शेयर करें मेरे चैनल को subscribe करने ना बोलें तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में